गलातियों चार अध्याए उसकी एक आयत मैं ये कहता हूँ कि वारिज जब तक बालक है यद भी सब वस्तूओं का स्वामी है तो भी उसमें और दास में कुछ भी भेद नहीं अपने पडोसी को बोलो जब तक तु बालक है अपने घर के नौकरों के समान तारीफ करो जोर से मेरा आज ये बिलीव है कि अगर आज का वोर्ड आपने अपने अंदर समाया और रखा आज आपके सवालों के जवाब पर मिशुर आपको देने वाला है आप रेडी हो क्या उसने कहा तुम में और नौकर में कुछ भी अंतर नहीं जब तक तुम एक बालक हो बोलो अपने बडोसी को तुम में और नौकर में कुछ भी अंतर नहीं जब तक आत्मा में तुम बच्चे हो आपका बच्चा आपसे कितना भी प्यार क्यों न करता हो और आप अपने बेबी से कितना भी प्यार क्युंश नं करते हों, आप अपने पांच साल के बच्चे को कार चलाने के लिए नहीं देंगे। उसे आप तिजोरी संभालने के लिए नहीं देंगे आप उसे document पे sign करने के लिए authorized नहीं करेंगे आप wait करेंगे वो बड़ा हो और ताकि वो बड़ों की तरह कारे कर सके आपका बच्चा जब छोटा एक साल का तोतला बोले तो वो cute लगता है जब आप 5 साल का बोले तो थोड़ा सा cute लगता है लेकिन जब 18 साल का बच्चा तोतला बोले वो cute नहीं लगता वो भद्धा लगता है जिस तरह आप चाहते कि आप grow करें आपके बच्चे grow करें और mature हों उमर के मताबिक उसी तरह परमेश्वर भी यही चाहते है कि आप spiritually उमर के मताबिक behave करें लेकिन आज Christian लोगों कुछ का हाल ये है कि आत्मा में उमर तो उनकी 40 साल है लेकिन अभी भी diaper लगा हुए पॉलुस कहता कि उमर के हिसाब से तुम्हे गुरु हो जाने चाहिए था लेकिन अभी भी तुम बच्चे ही हो क्योंकि आप ही भी तुम वही बातों को मांगते हो जो तुम जब एक साल के थे tब मांगते थे कि मुझे pastor से मिलना है मुझे मिलके सारी बात बतानी मुझे मिलके सारी बात बतानी और ले हैंड करवान है और पॉलुस कहता थोड़ा grow करो word को receive करो आप चाहे first में चाहे last में आप blessed होंगे इसलिए परमिशों ने word आपको दिया वचन आपको दिया आप grow कर सकें, भड़ सकें और यही परमिशों चाहते है हालेलुया आप तयार है क्या उसने कहा नहीं तो तुम में और नौकर में कुछ भी अंतर नहीं जिस तरह एक घर में नौकर भी खाता पीता और रहता है और एक बच्चा भी खाता पीता और रहता है अगर वो मालिक जा रहा है गाड़ी में तो उसका नौकर भी साथ जाता है उस बच्चे को संभालने के लिए कोई खास फरक नहीं लेकिन जब वो बड़ा होगा तब वो फरक होगा उसमें और नौकर में आप सारी उम्र आत्मा में एक नौकर की तऱ बिता देंगे और आप में और दूसरे लोगों में कोई फरक नहीं होगा अगर आप ग्रो नहीं करेंगे स्पिरिट में अगर आप आत्मा में बढ़ेंगे नहीं बदलाव आपके हाथ में, परमेश्र के हाथ में नहीं हाँ या ना एसा कहतें जब बाbt 40 साल का होते है तो 40 साल का होने पर उसकी चोंच जो है वो किड़ी हो जाती उसके जो नाखुने हो उल्टे सीधे हो जाते हैं उसके पंक भारी हो जाते हैं और उसको फैसला करना होते हैं अब मैं मरना चाहता हूँ या मैं जीना चाहता हूँ अगर वो जीना जाता है तो पांच महीने का प्रोसेस है वो एक बहार बे जाता है अपनी चोंच तोड़ देता है अपने नाखों तोड़ देता है अपने पंखों को नोच नोच के निकाल देता है जब तक वो सब कुछ नया नहीं आता और उसके बाद वो 30 साल ऐसा कहा जाता हालिलुया और अगर आप बाइबल में ध्यान से पढ़ें तो परमिश्वर ने कहा मैं तरी जवानी को उकाब के नए नया कर दूँगा तो उकाबों के समान उड़ेगा उकाब के साथ परमिश्वर ने आपको कंपेर किया इसका कारण किया इसका कारण ये है कि अगर आप चाहें अपनी लाइफ में बदलाव को देखना तो ये आपको painful process से निकलना पड़ेगा, अगर आप नहीं चाहतें तो ये आपकी मर्जी है, अब अपनी लाइफ को renew नहीं करना चाहतें, अपने finance को नया नहीं करना चाहतें, तो ये आपकी मर् लेकिन अगर आप बदलाव चाहते हो आपका बेटा नशा चोड़े, अगर आप बदलाव चाहते हो मेरी family सीधी हो, अगर आप बदलाव चाहते हो तो ये बदलाव परमेश्र कहता है आपके हाथ में, उस बाज को उस एगल को painful कुछ दर्द वाले चीजों से पांच महीने गुजरना पड़ता है, emotional pain, physical pain, determination और फिर वो जाके उस बदलाव को लेकर फिर अपनी नई लाइफ को वो शुरू करता है, लेकिन आज मसीह painful बदलाव को नहीं चाहता है, चाहता है सब कुछ ऐसे हो जाए, वो प्रार्थना करना नहीं चाहता, वो night prayer नहीं करना चाहता, फा उसी के नाम के लिए सताव नहीं सेना चाहता, तो ये बदलाव फिर आप लोगों के लिए नहीं, अगर परमेश्वर ने उकाबो के समान हमें compare किया, उकाबो के साथ हमें compare किया कि तेरी जवानी को मैं उकाब के समान कर दूँगा, तो उकाबो के समान उड़ेगा, तो इसक मतलब परमेश्वर हमें कुछ कहना चाहता है, एक लाडले बच्चे को एक देश का प्रधान मंत्री नहीं बनाया जा सकता, और ये painful process फिर परमेश्वर यूसुफ का शुरू करता है, उसे कड़े में डालता है, उसे reject करवाता है अपने भाईयों से, पोती पर के घर में जा और prophetic declaration ही है, कि इस word को सुनने के बाद परमेश्वर आपको ताकत दे, वो आपको सामर दे, grace दे कि आप उस अगले लेवल को हासिल करने के लिए, जो भी determination चाहिए उसे हासिल कर सकें, फैसला कर सकें, आमिन ओचा तो ये आशिश आपकी एचर, वो painful process, लेकिन आपका दर्द और दूसरों का दर्द, same नहीं, आपका आपको बनाने के लिए, उचाई भी लेके जाने के लिए, नया लेवल चखाने के लिए, नई grace को देने के लिए, आपको मिलने वाली ये नई grace, आप दयार है क्या? एक Christian अपनी दो बातों से आगे बढ़ता है, प्रार्थना और क्य गिविंग, हाँ या ना? उकाब फैसला करता है कि अब मैं बैठूंगा और अपनी चोंच तोड़ूंगा, अपने नाखूं तोड़ूंगा, अपने पंखों को नोच के पुरानों को निकालूंगा, आप ग्रो करेंगे या नहीं, ये आप पे निर्भर है, आप कितना बढ आप पे डिबेंड करते हैं, कितना बढ़ना चाहते हैं, आप पे डिबेंड करते हैं, बाइबल कहती धोखा ना खाओ, परमेश्व ठटों में नहीं उड़ाया जाता है, इंसान जो कुछ भूत है, वही काटते हैं, बाइबल कहती पॉलूस और सब लोग प्रार्थना कर र पूरी कलीश्या लो लगा के लिखा, continues, और परमेश्व ने दूतों को भेजके पत्रस को आजाद किया कुर्नेलियस लिखा प्रार्थना कर रहा था तो परमेशों ने दर्शन दिया कि जा और पत्रस को बुला और पूरे घराने समेथ उससे वचन सुन पत्रस प्रार्थना कर रहा था और परमेशों ने दिखाया कि अन्य जातियों में भी जा और मेरा प्रजार कर और लिखा कुर्नेलियस दान देने वाला और प्रार्थना करने वाला था आप ग्रो कर सकते हैं आत्मा में अगर आप प्रार्थना करने वाले हो तो हफते में एक दिन रखो नाइट प्रेयर का फुल नाइट क्या करने ही? दो हफते में एक दिन रखो हफते में एक दिन रखो अपनी कपैस्टी के हिसाब से शुरू कर लाइफ चेंज होने वाली आपको याद रखना है जब तक आप मुल्ले अदा नहीं करेंगे आप उन चीजों को नहीं ले पाएंगे आप पूरे प्रेर्टों के काम पढ़ लो प्रार्थना और गिविंग बोने पर पूरा प्रेर्टों का काम है तो और कास विद्वा जो लिखा मर गई थी और सब विद्वाएं उस पत्रस को दिखा दिये कि उसने मिरे लिए ये कपड़े बनाए ये कपड़े बनाए और वो रो रही थी और पत्रस्त ने अपने मन में फैसला किया कि ये घिवर मरना नहीं चाहिए और बाइबल कहती वो जी उठी तब ही ता नाम की और जी उठी हाँ या ना कारण क्या था? प्रेयर और गिविंग कुर्णिलिस को प्रेयर और गिविंग पूरी बाइबल आप देख लो कई ऐसे प्रेयरित हैं बाइबल में जिनकी सेवकाई की शुरुवाद गिविंग से हुई थी अपनी प्रॉपटी बेच की उन्होंने प्रेयरितों के पाउं पे रखी लिखा उनकी सेवकाई की शुरुवाद वहां से हुई थी गंजूस कभी परमेश्र के राज्य में परवेश नहीं कर सकते प्रार्थना करने का मतलब है अपना टाइम परमेश्र को देना शरीर से ध्यान हटाना परमेश्र की और देखना वेट करना इंतजार करना परमेश्र का उसके टाइम के हिसाब से सब चीजे मेरी जिन्दगी में पूरी हो और गिविंग का मतलब आपको फेथ है कि मेरे पास जो भी पोजेश्चन्स हैं मेरे पास जो भी चीजे हैं वो सारी परमेशर के लिए हैं और उसके साथ जुड़ी हुई आप किविंग से प्रूफ करते हैं कि आपका ध्यान परमेशर की और है और आप संसारिक व्यक्ति नहीं क्योंकि संसार पर मन लगाने वाला बंदा कभी भी बो नहीं सकता उसका दिल पैसों के साथ लगा हुए लेकिन जो व्यक्ति परमेशर के साथ जुड़ा हुए है उसे मालूम है आज मेरे पास जो कुछ भी है वो परमेशर के कामों के लिए वो आपको बुद्धी देता है आपको, सामर देता है अब अपने जीवन को अच्छी तरह वेधीत कर सके लेकिन आपको मालूम होता है जो कुछ मेरे पास है अगर वो परमेशर के महिमा के लिए तो परमेशर मुझे और देगा प्रेर्दों के काम के अंदर एक बात लिखिए कि सब लोग अपने अपनी चीजों को बेच कर चर्च में लाया करते थे अगर सब चीजे बिक्ती जा रही थी तो वो कलीसिया तो करीब हो जानी जाये थी पर बाइबल कहती उनमें से कोई भी द्रद्र नहीं था कोई भी गरीब नहीं था क्योंकि जब वो बोते थे तो परमेशों नए रास्तों को खोलता था उनके लिए वो गरीब नहीं हो रही थी वो एक्चुली अमीर हो रही थी क्योंकि क्रोथ बढ़ना ये आप के उपर निर्भर करता है परमेशों के उपर नहीं पर मेशों कहता है सारी उमर तू एक नौकर की ज़रा रह सकते है अगर तू ग्रो होने का फैसलन नहीं करता तू अगर तू बढ़ने का फैसलन नहीं करता तू कुछ ऐसी ब्लेसिंग्स हैं आपके लाइफ के अंदर जब तक आप आत्मा में इंक्रेस नहीं होंगे करेंगे नहीं वो कभी आपकी लाइफ में एंटर नहीं करेंगे आप कॉपी कर लो सेवकाई की आप पुलपट की कॉपी कर लो प्रीचिंग की कॉपी कर लो लेकिन वो क्रेस की कॉपी आप नहीं कर सकते जब तक आप कुछ चीजों को छोड़ेंगे नहीं और कुछ को अप आपनाएंगे नहीं, अपने हाथों को उठा के बोलो हालेलुया, आप त्यारों ग्रहन करने के लिए, त्यारों अपने लाइफ में बदलाब देखने के लिए, आपको फैसले करने पड़ेगे, प्रार्तना करने का फैसला, गिविंग का फैसला, पापों को छोड़ने का फैस आप किस बिजनस में जाएं, किस फिल्ड में जाएं, कौन सा बिजनस चूज करें, कौन सा एरिया चूज करें, आप कभी नहीं कर सकते अगर आप आत्मा में नहीं बढ़ेंगे आप जैसे जैसे स्पिरिट में बढ़ेंगे, प्रेयर के द्वारा, फास्टिंग के द्वारा, गिविंग के द्वारा, बोने के द्वारा, पाप को छोडने के द्वारा, उसी तरह से परमेशन आपके लाइफ के सामने से पड़तों को हटाता जाएगा और नया चप्टर शु शुरू कर दी आपकी लाइफ के जो गिफ्ट आपको मिलने वाले हैं वो बेस्ट होंगे आपकी केटागरी में आपके रिष्टतार हैरान होने मैं आपको प्रोफेटिक वोड दे रहा हूं आपके रिलेटिव हैरान होने वाले हैं जो छीजें जो खुदा का हाथ आपकी कि क्या थी इधर प्रार्थना शान को प्रार्थना दुपहर को प्रार्थना पत्रस और लिखा याकूब प्रार्थना करने के लिए जा रहे थे लंगड़ा चलाने के लिए नहीं जा रहे थे प्रेयर करने के लिए चर्च में जा रहे थे और रास्ते में लंगड़ा मिलते है प्रेयर करने के लिए जा रहे थे, स्पेशल घर से निकले प्रार्थना करने के लिए, पॉलू स्पेशल घर से निकला शेहर के बाहर जाके प्रार्थना करने के लिए, और लिखा वहां उसको बहुत सारे लोग मिले और उसने उनको परचार सुनाया और चीजे आगे बढ़त आज कसी विश्वासी से बूछो प्रेयर कितनी है 10 साल का क्रिष्चन आदा गंटा प्रेयर आप वो बच्चे हैं जो 18 साल के हैं और डाइपर लगा हुए और देखकर बुरा लग रहे हैं मैं तो वलन्टियर हूँ जी प्रेयर कितनी है? आदा गंटा बात में आप परमेश्वर को बोलेंगे कि ये जवाब क्यों नहीं आया और मैं आपको सच क्याता हूँ परमेश्वर ने एक भी जवाब आपको देना नहीं तो कि वो सब जवाब दे चुक है अगर आप ध्यान से बाइबल पड़े तो लिखा जब पॉलूस जो पहले शाउल था कलीश्वर को पकड़ने के लिए रास्ते में जा रहा था एक सूरच चम का एक रोश्टी चम की वो गिरा और ईश्वर ने कहा तुम मुझे क्यों सताता है उठा तो उसकी आखे बन थी उसे दमिश्वर में उसके साथी हाथ पकड़ कर छोड़ाए और परमेश्वर हनन्या नामक चेले को बोलता है हनन्या जा और पॉलूस को पूछ वो एक सीधी गली में तरसुस्वासी पॉलूस को पूछ जा क्योंकि देख वो प्रार्थना कर रहा है और उसने हनन्या नामक पूरुश को अंदर आते और अपने पर प्रार्थना करते देख है परमेश्वर ने हनन्या को भेजा नहीं था हनन्या रिजल्ट था पॉलूस की प्रेयर का आप समझरें मेरी बात को परमेश्वर ने उसको नहीं भेजा अब आप सुझेंगे अगर परमेश्वर ने पॉलूस को हनन्या से चंगा किया तो मेरी लाइफ में कोई हनन्या क्यों नहीं आता मेरी जिन्दगी में कोई ऐसा क्यों नहीं आता मेरी लाइफ में कोई डिवाइन हेल्पर क्यों नहीं आता बाईबल गाती परमिश्रों ने कहा हनन्या मुझे तुझे इसलिए बात करनी पड़ रही है तो कि पॉलूस ने एक हनन्या को अंदर आते देखे मैंने ने कहा तुझे जा पॉलूस ने असा देखे क्योंकि वो प्रार्थना कर रहे है तेन दिन से ट्राइफ फास्टिंग के साथ कुछ खाया नहीं है कुछ पीया नहीं और आज आदा घंटा प्रार्थना करने वली चर्च इतनी बड़ी बड़ी डिमांड्स रखती परमिश्रों के सामने आपका हाल यह है कि जेब में साइकल के पैसे हैं और मर्सिडिस के शोरूम के बाहर खड़े उसके मालिक को गालिया निकाल रहे हैं पता नहीं क्यों और जिसके पास मर्सिडिस का पैसा है वो तो खुद भी नहीं जाता आपने असिस्टन को अकाउंड को भेज़ा जा एक गाड़ी निकलवा के ले गया कोई संगर्ष नहीं करता हूं बैंक भी उसके सामने ऐसे खड़े भाई साब गाड़ी ले दे गया कि दिए फंन्दरा मिनेट प्रेयर किदनी है एक गंटा की और दिन में ब्लूफ्य निक्तनीमारि एूप लड़कियों को लड़कों को कितनी गंदी निका मारी जी दस लड़कों को और हम सोचते हैं परमेशन हमारी सारी प्रार्थना को उत्तर जल्द दे चर्च में आये, लकडी ली आग जला ली वापस आते जाते पाप का पानी फेरा ठंडा कर दिया, अब कहां कहां से जल रही है, कहां कहां से ठंडी है ये हाल क्रिश्चन लोगों का है कहीं शेतान काम कर रहा है कहीं परमेशों की ब्लिसिंग है तो कि कभी पाप कर लिया, कभी प्रार्थना कर लिया ये हाल है, और वैसी ही लाइफ है शाम को कहां जा रहा है पॉलूस प्रेयर करने के लिए, रात को कहां जा रहा है प्रेयर करने का, special प्राथना करने का एक time और एक place और एक महतव था प्रेयर का उनके life के अंदर हालिलुया, आप प्रेयर नहीं करेंगे, आपने खुद ब्लॉक किया हुए अपनी blessings को आपने खुद रोका हुए उन्हें, परमेशन रोका नहीं है, आपने रोका हुए आपको लाइफ स्टाइल बनाना पड़ेगा प्रेयर का इसे फेस्टिवल नहीं बनाना की क्रिस्मिस करनी लाइफ स्टाइल प्रार्थना का लाइफ स्टाइल बनाना पड़ेगा अगर कुछ लेना चाहते हो खुदावत अपनी हाथों को उठा वोलो प्रार्थना का आत्मा मुझ पे आए Giving का आत्मा मुझ पे आए अची आवाज है वोलो Prayer की Spirit मेरे अंदर अंदर एंडर करे Giving की Spirit एंडर करे मैं वैसला करो मुझे बढ़ना है उकाओ के नए नया होना है मांगो अपने हादों को उठाग प्रभीश्य मसी के नाम में रिसीव करो जो आज मैंने बोला फिर से बलो आमे आप तयार हैं अपकी लाइफ चेंज होने वाली मैं सच कह रहा हूँ इंपॉसिबल इंपॉसिबल की ना हो सुनो मैंने इंखेता कि आप पहले दिन पहला आपदा प्रार्थना करेंगे और आपका दिल करेंगे आपका मन करेगा नो आपका मन नहीं करेगा पर आपको पैपना पड़ेगा पपॉस ने का जो भविश्य हमाने तरे विशेमी की कि उनकी है उनके लिटगा आपको लड़ना पड़ेगा उन प्रोफेसिस के लिए और ये जो मैंने आपको रिलीस किया है और ये आप ले चुके हैं आप जैसे ही आज की मीटिंग के बाद इन वर्ड्स को पूरा करना शुरू करेंगे ये सारी चीजें एक्टिवेट हो जाएं एक बार मैं एक अफ्रिका में चर्च में बैठा और वो खुदावन का दास अनाूंस कर रहा था ये वला बीज ये वला बीज ये वला और मैं लिख रहा था और जितने वो बोल रहा था मैं सारे बोल रहा था और वो हेरान हो रहे था कि यहर तू क्या कर रह आया ये भी लेना है ये भी मैने कहा सब लेना है मुझे सब ब्लेसिंग चाहिए problem बदा कहा है जब चर्च किसी blessed व्यत्ती को देखती है या एक pastor किसी blessed pastor को देखते है वो सोचता है शायद कोई strategy है चाहे कोई प्लैन है इनके पास, कोई प्लैन काम नहीं आता भाई, मसी में, कोई स्टेटिजी नहीं चलती, कोई प्लैनिंग नहीं चलती, अगर आपका बेसिक राइट नहीं है, तो, हालेलुया, लोग बोलते हैं, यह जर्च जो आपने, खुदावन ने आपको दी है, यह 25, हजार हो गई एक साल में, कहां गुर्दासपुर चर्च इतनी बड़ी, कैसे हैं, आप पे निर्भर करते हैं, आपका बोना, आपकी प्रेयर्स, कमिट्मेंट खुदावन के साथ, आपकी क्लीन लाइव फाइनेंस में, चर्च का पैसा आपका नहीं, और ऐसी सब चीजे, प्रिचुल चीजें जब आप फॉलो करते हैं, ग्रोथ आपकी लाइव का हिस्सा है, आप तयार हैं बड़लाव को देखने के लिए, अब हमेशा याद रखो, कोई भी एर सीरियस बड़लाव, बिना पेन के कभी नहीं आए, अगर एक आरत बच्चे को जनम देती हैं, उसे बनाता है, तो उसे मालूम है किन पेन से गुजरना पड़ता है, अगर आप वेट कम कर रहें, तो आपको मालूम है किस पेन से निकलना पड़ता है, हाँ या ना, बिना सेक्रिफाइज आप बड़लाव नहीं देख सकते, मैंने लोग देखे हैं, छे घंटे प्रार्थना कर करने वाले, फिर भी गरीब है, तो उन्हें ये लगता है, प्रार्थना करने से पैसा आएगा, पैसा आएगा बोने से, सामर्थाएगी प्रार्थना से, और आप मोस्ली देख लो, जब प्रेयर वारियर, जितने प्रार्थना वारियर्स होते हैं, मोस्ली आपको गरीब मिल क्यों कि उन्हें ये भूल जाता है कि प्रार्थना करने से फाइनस नहीं बढ़ेगा हर एक चीज़ के लिए परवेशों ने अलग से रास्ता बना हालेलुया आप जानते हैं अमेरिका में लोग अमीर कंपनीज क्यों ओपन होती गई और बढ़ती गई क्योंकि अमेरिकी जो क अमेरिकन हैं और सारे अमेरिकन पास्टर्स और एवेंजलिस बिजनस अर्गनेजेशन उन्हें सपोर्ट करती है तो वह फेल कैसे हो जाएगा हालेलुया अपनी लाइफ का अगर आप सिस्टम बना लें प्रेयर लाइफ गिविंग और प्रेयर कभी-कभी फास्टिंग से आ आप एक स्ट्रॉंग पिलर होंगे शैतान आपको हल हिला नहीं पाएगा और मैंने एक बात देखी रार्थना से रिजल्ट आपको आते हैं कई बार रिजल्ट आपको दिखता नहीं मैंने देखा ऐसे लोगों को आज गिविंग की आठ साल कोई रिजल्ट नहीं और नौव शोक्तर न गिविंग इसका रिजल्ट आता है किजी का जल्दी किसी का बाता है लेकिन आता जरूर है हालिलूया मुझे याद है नाइजेरिया में थाॉजन्डस और चीजों को जब मैंने अपनी लाइफ में ऐसा देखा है, कई बात, कि नाइजीरिया में से वापिस आते वक्त, मेरी जेब में 100 डॉलर भी नहीं रहता था और मैं प्रभू से बोलता है, परमिश्वर तु सारा कुछ मुझे बोने के लिए कह रहा है, रास्ते में कोई ज़रूरत पढ़ गई, तो मैं तुझे पूछूंगा, और वापिस आते वक्त, मेरी जेब में खाली होती थी, और मेरे पास तब शायद क्रेडिट कार्ड भी नह और लोग बोलते हैं, आप मेरी ग्रोथ को नहीं रोक पाएंगे, योगि आप मेरी गिविंग को कंट्रोल नहीं कर सकते, वो मेरे हाथ में है, आप मेरी ग्रोथ को रोक नहीं पाएंगे, क्योंकि आप मेरी प्रेयर को कंट्रोल नहीं कर सकते, ये मेरे हाथ में है, कितने मेर बार पिछले संडे इस संडे के और इस थर्सडे के वचन को सुनना बार बार हर महीने दो बार जरूर सुनना जब तक यह आपकी लाइफ स्टाइल नहीं बन जाता इससे सुनना मत छोड़ना और आप देखो कि हर बार आप सुनोगे आपकी सिजन लोगे जैसे आप आत्मा में कमजोर होंगे आप वर्ट सुनोगे आप इस सिजन लोगे और धीरे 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 अप स्ट्रोंग हो जाओ आमीन उन्चा यह आशिश आपकी और मानलो अगर आपको प्रारतना में रुकावट हो रही दो तिन बहने मुहले में मिल जाओ बैठके प्रारतना करो हां खुद प प्रारतना में हालेलुया हालेलुया बोलो दो घंदी और जैसरा बाप से हम मांगते हैं तो हमें स्पेशल वर्ड को लेने की जुरूरत नहीं है अपने बाप से टौफी मांगने में हम एप्लीकेशन नहीं लिगते हैं कि सेवा विखे जी हां दूदा डैडी आप सिधा जा लिगना में लिए का